जय श्री राम प्रिय भक्तों। प्रिय भक्तों, जब नाम जप सिद्ध होने लगता है तो आपके ऊपर यह प्रभाव पड़ने शुरू हो जाते हैं। प्रिय भक्तों, कोई भी मंत्र है, नाम जप है, एक जब निश्चित सीमा उसकी पूरी हो जाती है, एक निश्चित अवधि हो जाती है, एक संख्या हो जाती है निश्चित, तो वह आपके शरीर में लय होने लगता है और वो अपने आप ही चलना शुरू हो जाता है। तो जब ऐसी स्थिति आ जाती है तो फिर जो है वो सिद्ध हो जाता है। जैसे कि ऐसे बताया गया है कि राम नाम एक करोड़ मंत्र से सिद्ध हो जाता है। ये संख्या सिर्फ शास्त्रों में लिखी हुई है, लेकिन उससे पहले भी सिद्ध हो सकता है आपके पूर्व कर्मों की वजह से या फिर आपकी एकाग्रता और लगन की वजह से। तो जब भी आपका मंत्र या नाम जप सिद्ध होने लगता है तो आपके अंदर ये बदलाव आएंगे। सबसे पहला बदलाव तो ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सत्संग सुनना पसंद करेंगे, सत्संग में रुचि आने लगेगी, नाम जप में आपको रुचि आने लगेगी। आप ये सोचेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा समय मैं भगवान नाम में बिताऊं, सत्संग में बिताऊं, मैं साधुओं का संग करूं, अच्छे लोगों का संग करूं जो भगवान से जुड़े हुए हैं। दूसरी बात ये है कि आपका मन शुद्ध होने लगता है, आपके अंदर मानसिक शुद्धता आने लग जाती है। वह चाह कर भी किसी को नुकसान आप नहीं पहुंचा सकते। वह आप जब ऐसा होने लगता है तो आप सबके बारे में अच्छा ही अच्छा सोचोगे, जो बोलोगे वह अच्छा ही बोलोगे, किसी के प्रति कोई भी द्वेष भावना आपके अंदर नहीं रहती है। जब आपका नाम जप सिद्ध होने लगता है तो आपके भीतर सात्विक गुण आ जाएंगे, आपको आपके विचार सात्विक होंगे, आप जो बोलोगे वह बिल्कुल शुद्ध सात्विक बोलोगे, सात्विक भोजन ग्रहण करना आप पसंद करोगे, यानी कि आपके सब तामसी गुण खत्म हो जाते हैं। ईश्वर की हर इच्छा में आप प्रसन्न रहने लग जाते हैं, यानी कि आपको ये समझ में आ जाता है कि चाहे दुख आए चाहे सुख आए, हर परिस्थिति में मुझे खुश रहना है, क्योंकि ये ईश्वर का विधान है, ईश्वर ऐसा चाहते हैं। ऐसी स्थिति जब आ जाती है तो आप दुख सुख में सम रहते हो और आप हर जीव की निष्काम भाव से सेवा करने लगते हो, यानी कि आपके अंदर निष्काम भाव प्रकट हो जाता है। तो ये हमने कुछ ऐसे गुण बताए, प्रभाव बताए। जब नाम जप सिद्ध होगा तो ये अवश्य ही होंगे, हर जीव में ये परिवर्तन आते हैं अगर आप निरंतर नाम जप करते हो तो। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्रिय भक्तों।